हाय गैस, आपके बहुत सारे कल कमेंट भी आए थे और कल हमने आपको बताया भी था कि आपका पेपर अगर यही हालात रहा तो 12वीं का भी पेपर स्थगित हो सकता है। आज के मीडिया आर्टिकल्स में भी यही यहाँ पे संभावना जता दिया गया है। आपको यह न्यूज़ आर्टिकल कहाँ से मिलेगा तो राजधानी 10 अप्रैल 2021 यानी आज ही के डेट का राजधानी नवभारत पेपर से आपको ये मिल जाएगा। देखिए लिखता है 12वीं की परीक्षा भी हो सकती है स्थगित। आगे लिखता है प्रदेश में कोरोना के बढ़ते संक्रमण तथा कुछ जिलों में लॉकडाउन की वजह से जो आपका माध्यमिक शिक्षा मंडल है ये 15 अप्रैल से जो भी शुरू हो रहा था 10वीं का पेपर अभी उसको स्थगित किया है, ठीक है। आगे ये टाइम टेबल जारी करेगा और पेपर फिर से होंगे। लिखता है सूत्रों का कहना है कि वर्तमान परिस्थिति को देखते हुए 10वीं के बाद 12वीं की भी परीक्षा स्थगित हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे आर्टिकल में भी बता दिया कि इनको जो सोर्सेज से जो यहाँ पे कंफर्मेशन मिल रहा है, जो ये बातचीत से इनको जो भी अपडेट मिल रहा है, इससे ये भी क्लियर है कि अगर ऐसी स्थिति रहती है तो पेपर आपका यहाँ पे भी स्थगित हो सकता है 12वीं का भी। लिखता है 12वीं की परीक्षा 3 मई से प्रस्तावित है, मतलब 3 मई से आपका पेपर होना स्टार्ट हो ही जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे 2.87 लाख विद्यार्थी सम्मिलित होने वाले हैं। तो फिलहाल हम इस आर्टिकल से ये समझ गए हैं कि यहाँ पे भी साफ साफ मेंशन कर दिया है कि 12वीं की भी परीक्षा यही कंडीशन रहा तो आने वाले दिन में स्थगित हो जाएगा। तो बाकी लेकिन आप पढ़ते रहिएगा, ज़रूर बिल्कुल पढ़िएगा, क्योंकि 12वीं के बाद जस्ट आपको एक महीना के बाद आपको सी जी व्यापम का पेपर देना है। अगर आप इंजीनियरिंग करना चाहेंगे तो आपको सी जी पी ई टी देना पड़ेगा, जे डबल ई देना पड़ सकता है, ठीक है। अगर आप मेडिकल में जाएंगे तो आप बी एस सी नर्सिंग का प्री देंगे, आप नीट का पेपर देंगे, ठीक है। इसके साथ अगर आप एजुकेशन में जाएंगे तो बी एड हो गया, डी एड हो गया, डी एल एड हो गया, ये सारे पेपर आपके होने हैं। जैसे सी जी पी पी टी हो गया, पॉलिटेक्निक टेस्ट हो गया, फार्मेसी टेस्ट हो गया। पिछले साल हुआ ये था कि वहाँ पे परसेंट बेस पे ले लिया गया था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। अगर आप एग्रीकल्चर में जाते हैं तो आपका सी जी पी टी का पेपर होना तय है, ठीक है। इसलिए आपको यहाँ पे थोड़ा मोड़ा पढ़ते रहना है, क्योंकि वो एंट्रेंस एग्जाम निकालना आपकी पढ़ाई पे डिपेंड करता है। भले से आपका पेपर अभी स्थगित होता है या किसी और मोड पे होता है तो अच्छी बात है, बट यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि जस्ट 12वीं के एक महीना के बाद ही आपका कॉलेज के लिए एडमिशन आपका होना चालू हो जाएगा और उस एडमिशन के लिए अगर आप किसी हायर स्टडी में जाते हैं तो आपको एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करना होगा, ठीक है। और वहाँ पे आपका यही 10वीं 11वीं 12वीं के ही सिलेबस को वहाँ पे पूछा जाता है, उसी के क्वेश्चंस आते हैं।